C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वराप्रस्तु थे कक्षा 5 की हिंदी की पाठे पुष्तक रिमजिम में संकलित एक पाठ पाठ का शीर्षक है फसलों के त्योहार सारा दिन बोरसी के आगे बैठ कर हाथ तापते हुए गुजर जाता है कहां तो खिचडी के समय धूप में गर्माहट की शुरुवात होनी चाहिए और यहां हम सूरज के इंतजार में आस लगाए बैठे हुए है पूरे दस दिन हो गए सूरज लापता है आज सुभा तो रजाई से निकलने की हिम्मत नहीं हो रही थी बाहर देखने से तो समय का अंदाज बिलकुल नहीं हो रहा लेकिन घर में हो रही चहल पहल अब पता चल रही है रह रह कर कानों में कभी चांपा कल के चलने और पानी की गिरने की आवास तो कभी किसी के हांक लगाने की आवास आ रही है जा भाग के देख केरा के पत्ता आयल की ना आज यी लोग के उठे के नई खेका बोल जल्दी तयार हो खस अब तो उठने में ही भलाई है नहा धोकर हम सभी एक कमरे में इकठा हुए दादा और चाचा ने क्या सफेद चकाचक मान लगी धोती और कुर्ता पहना हुआ है फिचडी में आईसन ठाड हम पहले कब्बो न देखनी सारा देह कनकना देता पापा ने कहा शायद आज धोती में उन्हें ठंड कुछ ज्यादा लग रही है सामने मचिया पर खादी की सफेद साड़ी पहने हुए दादी बैठी थी आज दादी ने अपने बाल धोय है जख सफेद सेमल की रुई जैसे हलके फुलके बाल गोर से देखने पर भी एक काला बाल नजर नहीं आता बिलकुल धुली धुली से लग रही है या दादी उनके सामने केले के कुछ पत्ते कतार में रखे हैं जिस पर तिल, मिठा यनि गुड चावल आदी के छोटे छोटे धेर पड़े हुए हैं हमें बारी-बारी से उन सभी चीजों को छूने और प्रणाम करने के लिए कहा गया जब सबने ऐसा कर लिया तो उन सभी चीजों को एक चगह एकठा करके दान में दे दिया गया आज तो अप्पी दे दिया बुरे फासी उन्हें न तो चूड़ा दही ही पसंद है और नाहीं खिचड़ी पर आज तो फर्माईशी नाश्ता नहीं चलेगा उन्हें दोनों ही चीजें खानी पड़ेंगी आज खिचड़ी जो है खिचड़ी खाने के बाद सभी ने गया से आए तिल, गुड़ और चीनी के तिलकुट को बड़े चाव से खाया खाते खाते मैं सोच रही थी कि कितनी अलग है न ये खिचड़ी जो अभी हम मना रहे हैं स्कूल में हम जो खिचड़ी मनाते थे, उसकी अलग ही मस्ती हुआ करती थी चुट्टी का दिन नाओ में बैठकर गंगा नधी की सेर और फिर टापू पर बालू में दोड़ते हुए पतंग उड़ाना या उड़ाने की कोशिश करना कितना मज़ा आता था इधर हम पतंग उड़ाते थे और वही थोड़ी दूरी पर गुरुजी विमला दिद्दा आनंद जी जिलमिट भैया सब मिलकर इट से बने चूलहे पर बड़े बड़े कड़ाहों में खिचड़ी बनाते थे हम भी बीच बीच में अपनी पतंगों को सुस्ताने का मौका देते हुए मटर और प्यास छीलने बैठ जाते वैसी खिचड़ी फिर दुबारा खाने को नहीं मिली वाकई ढंग कैसा भी हो पर है ये खुशियों का दिवहार जन्वरी माहा के मध्य में भारत के लगभग सभी प्रांतों में फसलों से जुड़ा कोई ना कोई त्योहार मनाया जाता है कोई फसलों के तैयार हो जाने पर खुशी बाटता है तो कुछ लोग इस उम्मीद में खुश होते हैं कि अब पाला कम होगा सूरज की गर्मी बढ़ने से खेतों में खड़ी फसल तेजी से बढ़ेगी सभी प्रांतों और इलाखों का अपना रंग और अपना ढंग नज़र आता है इस दिन सब लोग अच्छी पैदावार की उम्मीद और फसलों के घर आने में खुशी का इजहार करते हैं कि उत्तर प्रदेश बिहार मध्य प्रदेश में मकर संक्रांती या दिल संक्रांत असम में बिहु केरल में ओणम तमिल्नाडु में पोंगल पंजाब में लोहडी जारखंड में सरहुल गुजरात में पतंग का पर्व सभी खेती और फसलों से जुड़े त्योहार हैं इन्हें जन्वरी से मध्य अप्रेल तक अलग-अलग समय मनाया जाता है जारखंड में सरहुल बड़े जोशो खरोश के साथ मनाया जाता है चार दिनों तक इसका जश्न चलता रहता है अलग-अलग जनजातियां इसे अलग-अलग समय में मनाती हैं संथाल लोग फरवरी मार्च में तो औराव लोग इसे मार्च अप्रेल में मनाते हैं आदिवासी आमतोर पर प्रक्रतिय की पूजा करते हैं सरहुल के दिन विशेश रूप से साल के पेड़ की पूजा की जाती है यही समय है जब साल के पेड़ों में फूल आने लगते हैं और मौसम बहुत ही खुशनुमा हो जाता है स्त्री पुरुष दोनों ही धोल मंजीरे लेकर रात भर नाचते गाते हैं चारों ओर फैली हुई छोटी छोटी घातियां लंबे लंबे साल के व्रिक्षों का जंगल और वहीं आस पास बसे छोटे छोटे गाउं लिपे पुते करीने से बुहारे और सजाए गए अपने घरों के सामने लोग एक पंक्ती में कमर में बाहें डाल कर नृत्य करते हैं अगले दिन वे नृत्य करते हुए घर घर जाते हैं और फूलों के पौधे लगाते हैं घर घर से चंदा मांगने की भी प्रथा है पर चंदे में मालूम है क्या मांगते हैं? मुर्गा, चावल और मिश्री फिर चलता है खाने पीने और खेलों का दोर तीसरे दिन जाकर पूजा होती है जिसके बाद लोग अपने कानों में सरई का फूल पहनते हैं इसी दिन से वसंतरित्यों के शुरुवात मानी जाती है धान की भी पूजा होती है पूजा किया हुआ आशिरवादी धान अगली फसल में बोया जाता है तमिल नाडो में मकर संक्रांती या फसलों से जुड़ा त्योहार पॉंगल के रूप में मनाया जाता है इस दिन खरीफ की फसलें चावल अरहर मसूर आदी कट कर घरों में पहुँचती है और लोग नए धान कूट कर चावल निकालते हैं हर घर में मिट्टी का नया मटका लाया जाता है जिसमें नए चावल, दूद और गुड़ डाल कर उसे पकाने के लिए धूप में रख देते हैं हल्दी शुब मानी जाती है इसलिए साबुत हल्दी को मटके के मुह के चारों और बांध देते हैं ये मटका दिन में साड़े दस से बारा बजे तक धूप में रखा जाता है जैसे ही दूद में उफान आता है और दूद चावल मटके से बाहर गिरने लगता है तो पुंगला पुंगल पुंगला पुंगल यानि खिचडी में उफान आ गया के स्वर सुनाई देते हैं कि दूसरी ओर गुजरात में पतंगों के बिना तो मकर संक्रांती का जश्न अधूरा ही माना जाएगा इस दिन आस्मान की ओर यदि नजर उठाएं तो शायद हर आकार और रंग रूप की पतंगें आकाश में लहराती हुई मिलें प्रत्य गुजराती चाहे वो किसी भी धर्म जाती या आयुका हो पतंग उड़ाता है हजारों लाखों पतंगों से सूर भी धक साजाता है कुमाओं में मकर संक्रांती को घुगुतिया भी कहते हैं इस दिन आटे और गुड को गूंध कर पकवान बनाय जाते हैं इन पकवानों को तरह तरह के आकार दिये जाते हैं जैसे डमरू, तलवार, दाड़िम का फूल आदे पकवान को तलने के बाद एक माला में पिरोया जाता है माला के बीच में संतरा और गन्ने की गंडेरी पिरोयी जाती है ये काम बच्चे बहुत रुचे और उत्साह के साथ करते हैं सुबह बच्चों को माला दी जाती है बहुत ठंड के कारण पक्षी पहाणों से चले जाते हैं उन्हें बुलाने के लिए बच्चे इस माला से पकवान तोड़ तोड़ कर पक्षियों को खिलाते हैं और गाते हैं कवा आओ घुगूद आओ ले कवा बढ़ाओ मके देजा सोने का घड़ाओ खाले पूरी मके देजा सोने की छुरी इसके साथ ही जिस चीज की काम नहों वो मांगते हैं है ना कितने अलग-अलग अंदाज मकर संक्रांती को मनाने के गहीं दूद, चावल और गुड की खीर बनती है तो कोई पांच प्रकार के नए अनाज की खिचडी बनाता है कहीं कहीं लोगों का सैलाब नदी में सनान के लिए उमड पड़ता है लोग ठंड से ठिटुरते रहेंगे पर बरफीले पानी में कम से कम एक डुपकी तो जरूर लगाएंगे हाल ये होता है कि इन जग़ों पर दिल रखने की भी जगा नहीं होती तिल से याद आया मकर संक्रांती के दिन पानी में तिल डाल कर स्नान करना तिल दान करना आग में तिल डालना तिल के पकवान बनाना विशेश महत्व रखता है तुम्हारे घर या इलाके में इस त्योहार को कैसे मनाया जाता है? इसे खिचडी, पूंगल, मकर संक्रांती या कुछ और कहा जाता है? या तुम फसलों से जुड़े कोई और त्योहार मनाती हो? यदि तुम आपस में बात करो, तो तुम्हें ये जानकर हैरानी होगी कि कई बार एक ही इलाके में रहने वाले लोग भी इस त्योहार को अलग-अलग धंग से मनाते हैं फसलों के त्योहार अभी आप सुन्रहे थे ये कारिक्रम पाट समन्वै डॉक्टर लता पांडे, नर्माण संचालन प्रभुदयाल खटर, कलाकार नीरश्यर्मा और सुचित्रा गुप्ता, ध्वन्यंकन दीपक पांडे और मिता भट्ती, नर्माण सहयोग दावुदयाल चत्रुवेदी तथा नर्माण इवं प्रस्तुती वंदन अरिमर्दन